नमस्कार दोस्तों, welcome to Yadnya investment academy. इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कंपनी को एनालाइज करने वाले हैं जो एक काफ़ी नए अपकमिंग सेक्टर की है। अपकमिंग इसीलिए बिकॉज इस सेक्टर पर ध्यान अब जाने लगा है, जबकि ये सेक्टर एग्जिस्ट करता है काफ़ी टाइम से। हम बात कर रहे हैं रिसाइकलिंग सेक्टर के बारे में। कंपनी का नाम है Gravita India. तो रिसेंटली ही न्यूज़ आई कि Gravita India जो कंपनी है वो थाउजेंड करोड़ रेज करने वाला है through equity to fund the future growth of the company. तो मैंने सोचा कि it's a good time to analyse this stock. ये कंपनी क्या करती है, क्यों इसका स्टॉक प्राइस इतना बड़ा है, क्या यहाँ से भी अभी भी अपसाइड दिखती है आगे, इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या चीज़ें हैं, पॉजिटिव्स नेगेटिव्स क्या सारी चीज़ें हैं, इस पर हम डिस्कशन करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। हमने लास्ट में एक समराइजेशन भी किया है जहाँ पर हम जो अच्छी चीज़ें हैं, जो बुरी चीज़ें हैं, क्या कंसर्न्स हो सकते हैं, रिस्क क्या है, उसका एक समराइजेशन किया है। एंड वीडियो को जब हम एनालाइज करेंगे तब बिजनेस मॉडल को भी काफ़ी अच्छे से सम, समझेंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये कंपनी क्या करती है। रिसाइकलर तो है, लेकिन किस चीज़ का रिसाइकल करती है। तो company is actually a lead recycle. तो लेड जो मेटल है उसका रिसाइकलिंग मेनली कंपनी करती है। हालांकि अभी बहुत आ, बाकी सारे वर्टिकल्स में भी रिसाइकलिंग में जाने लगे हैं, एल्यूमिनियम, प्लास्टिक्स, रबर, हो सकता है आगे चलकर ये लिथियम का भी रिसाइकलिंग कर सकेंगे। Business Process अगर हम देखें कि ये कंपनी का बिजनेस बेसिकली क्या है, तो इनका बेसिकली प्रोसेस अगर हम देखें कि फर्स्ट स्टेज से लास्ट स्टेज क्या होता है, तो पहला स्टेज आता है जहां पर ये प्रोक्योरमेंट करते हैं लास्ट माइल स्क्रैप का फ्रॉम वेरियस सोर्सेस। तो जो भी स्क्रैप है, अनयूज्ड मेटल है जिसका पूरा यूज हो चुका है एंड अब इसको स्क्रैप किया जा रहा है, वहां से वो प्रोक्योरमेंट करते हैं। एक लास्ट माइल जो प्रोक्योरमेंट होता है वहां से प्रोक्योरमेंट करते हैं। उसका सेग्रीगेशन होता है, उसका सॉर्टिंग होता है स्क्रैप मटेरियल का, एंड क्वालिटी इंस्पेक्शंस होते हैं उस स्क्रैप के, एंड देन उसका स्मेल्टिंग एंड रिफाइनिंग होता है जहां पर उस लेड को या फिर एल्यूमिनियम को अगेन मेल्ट किया जाता है एंड उनके जो प्लांट्स है उसमें वो वापस यूज़ के लिए कर सके, उस एल्यूमिनियम को, लेड को वापस यूज़ में ला सके। उसके बाद शेडिंग एंड रिप्रोसेसिंग होने के बाद, shredding and reprocessing mainly rubber and plastic का होता है, एंड उसके बाद उससे कुछ वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स भी वो मैन्युफैक्चर करते हैं, जैसे manufacturing of lead alloys, red lead and बाकी associated products, aluminium alloys, plastic granules, ये सारी वैल्यू एडेड चीज़ें जो है ये भी कंपनी बनाती है। तो वैल्यू एडेड का शेयर अराउंड फिफ्टी परसेंट के आसपास है कंपनी का, बाकी सारी चीज़ें एक कमोडिटी फॉर्म में ही कंपनी बेचती है। लास्ट स्टेज में क्वालिटी चेक होता है, आर एन डी होता है एंड देन उसकी डिलीवरी की जाती है। अगर हम कंपनी की टाइमलाइन देखें कि कंपनी इनकॉर्पोरेशन से अब तक कैसी उनकी स्टोरी रही है, तो कंपनी की स्टोरी एक्चुअली काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जो कंपनी के फाउंडर है रजत अग्रवाल जी, उन्होंने 1994 में ये कंपनी का कमर्शियलाइजेशन किया था एंड जयपुर में उनका लेड रिसाइकलिंग प्लांट स्टार्ट हुआ था। अभी भी कंपनी का हेडक्वार्टर जो है वो जयपुर में ही है।
उनकी जो स्टोरी है वो इंटरेस्टिंग इसलिए है बिकॉज uh, सबसे पहले जब उन्होंने बिजनेस स्टार्ट किया तो गवर्नमेंट रेगुलेशंस ऐसे थे कि कुछ साल बाद उनको अपना बिजनेस जो है वो बंद करना पड़ा बिकॉज कंपनी पैसे नहीं कमा पा रही थी। So he went back to a job जो उन्होंने सिंगापुर में लिया, but on the side lines वो ऑफिस आवर्स के बाद अभी भी इस पर काम कर रहे थे, रिसर्च कर रहे थे कि कैसे एक रिसाइकलिंग की प्लांट, रिसाइकलिंग का बिजनेस हम सेटअप कर सकते हैं। तो बाद में 2001 में he came back into the business and उन्होंने अपना फर्स्ट ओवरसीज प्लांट एस्टेब्लिश किया इन श्रीलंका। 2007 में घाना में भी एक प्लांट सेटअप किया जो अफ्रीका में आता है। uh, 2010 में कंपनी ने एक लिस्टिंग अचीव किया on BSE and NSE and 2013 में कंपनी ने कुछ वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स बनाना भी शुरू कर दिया इन देयर जयपुर प्लांट। 2015 में कंपनी ने प्लास्टिक रिसाइकलिंग में डाइवर्सिफिकेशन कर लिया एंड 2016 में एल्यूमिनियम में किया। 2019 में उन्होंने aluminium and recycling facilities Africa में भी स्टार्ट की, जो जहां से अब तक सिर्फ मेनली कलेक्शन हुआ करता था। 2021 में कंपनी ने मुंद्रा पोर्ट के पास अपनी एक नई फैसिलिटी भी सेटअप की एंड लेटर उन्होंने रबर रिसाइकलिंग में भी वेंचर किया। 2023 में कंपनी ने जो मैन्युफैक्चरिंग है वो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स का अफ्रीका में भी एक्सटेंड कर दिया है। अगर कंपनी के हम Manufacturing Plants देखते हैं कि वो कहाँ कहाँ पर है, तो मेनली इंडिया में इनके प्लांट्स जयपुर में है, कठुआ जो जे एंड के में आता है वहाँ पर एक प्लांट है, चित्तूर में है, मुंद्रा में है एंड ऑब्वियसली इंडिया के बाहर देखें तो श्रीलंका में उनका एक मेजर प्लांट है। इसके अलावा अफ्रीका में 3-4 प्लांट है कंपनी के ऑलरेडी एंड कुछ अपकमिंग फैसिलिटीज़ ऑलरेडी आ रही हैं। एक जो है उसमें से वो ओमान में आ रही है और एक डोमिनिकन रिपब्लिक जो यूएस, यूएस का नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंट में आता है वहाँ पर है। तो 11 टोटल मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज करंटली है and 2 are under process. जो कंपनी रेवेन्यू कमाती है, सेगमेंट की अगर हम बात करें तो रेवेन्यू जो कंपनी कमाती है उसमें से 88% कंपनी का जो रेवेन्यू है वो लेड रिसाइकलिंग से ही आता है। तो ये कंपनी का मेन बिजनेस है। एफ वाई ट्वेंटी फोर का 88% लेड रिसाइकलिंग से आया था। 8% रेवेन्यू कंपनी ने एल्यूमिनियम से कमाया था, 2% प्लास्टिक से एंड कुछ टर्न की प्रोजेक्ट्स भी कंपनी करता है जिससे 1% रेवेन्यू आता है, तो वहां पर वो सेटअप करके देते हैं smelting and smelting facilities to other companies. अब बात आती है बिजनेस इकोनॉमिक्स में सबसे पहले हमें समझने की कि कंपनी के सप्लायर्स और कस्टमर्स कौन है। तो बहुत बार कंपनी के सप्लायर्स और कस्टमर्स बेसिकली सेम कंपनी होती है। आप इमेजिन कीजिए अगर कोई बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो वो अपने जो यूज्ड बैटरीज है वो टिपिकली ऐसी कंपनीज को देते हैं लाइक ग्रेविटा, ताकि वो रिसाइकल हो सके एंड देन रिसाइकलिंग के बाद वही बैटरीज उनसे वो वापस खरीद लेते हैं। तो अगर हम सप्लाइंग, अगर हम सप्लाइंग इकोनॉमिक्स को देखें तो उनके खुद के 31 यार्ड्स है जहाँ पर कलेक्शन होता है स्क्रैप का। 1700 टच पॉइंट्स को कवर करती है company and 2.5 lakh metric tons plus उनकी स्क्रैप कलेक्शन कैपेसिटी है।
ऑलमोस्ट हर कॉन्टिनेंट में इनकी रीच है for the collection of scrap and कुछ मेजर प्लेयर्स हैं इनके जहाँ से वो स्क्रैप कलेक्ट करते हैं, तो मेजर Suppliers जहाँ से वो ये सारी चीज़ें कलेक्ट करते हैं, that includes companies like Amara Raja, Indus Towers, Bharti Infratel, Asian Paints, Reliance, Accenture, even Tata group के कुछ कंपनीज। तो ये सारे कंपनीज जो है ये इनके मेनली Suppliers हैं। अगर हम Customers देखें company के तो 32 कंट्रीज प्लस में इनके Customers है, uh, 240 plus is the number of customers and again like I said बहुत सारे जो है वो उनके, uh, ऐसे Customers हैं जो उनके Suppliers भी है, जैसे अमरा राजा, uh, टाटा बैटरीज, ल्यूमिनस, तो मेनली बैटरी मैन्युफैक्चरर्स सारे इनके मेजरली Customers रहे हैं। एंड अगेन इनका जो कस्टमर रीच है वो भी काफ़ी, uh, डाइवर्स है, बहुत सारे कॉन्टिनेंट्स में इनके Customers रीच है। तो company के नेक्स्ट Vision की बात करनी होगी कि ये तो बिजनेस रहा, अब मैनेजमेंट का क्या कहना है अबाउट द business. तो Vision 2028 करके उनका एक टारगेट है जहां पर वो कुछ चीज़ें उन्होंने ऑलरेडी बता रखी है कि वो अचीव करना चाहते हैं। तो इसमें सबसे पहली चीज़ तो ये है कि they want to enter into new verticals like lithium, steel, rubber and paper. ये सारे वर्टिकल्स में उनको, अ, अपनी पहुंच जो है वो इंक्रीज करनी है। 25% प्लस वॉल्यूम CAGR ये अचीव करना चाहते हैं over the next 4 years. 35% plus profitability growth का इनका, अ, टारगेट है। 50% प्लस वैल्यू एडेड प्रोडक्ट, अ, प्रोडक्ट्स का शेयर है। तो जो भी प्रोडक्ट्स वो लोग बेचते हैं उसमें से 50% प्लस जो है वो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स रहे ताकि मार्जिन थोड़ा सा वहाँ पर बेटर रहे। 25% प्लस का ROC अचीव करना चाहती है company and 30% plus contribution non lead business से आए, जो करंटली 88% है वो उनको 70% से नीचे लाना है ताकि एक मेटल पर वो ज़्यादा डिपेंडेंट ना रहे। एंड लिथियम रिसाइकलिंग जैसी, जैसी जो चीज़ें हैं उसमें हो सकता है कि company को काफ़ी अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ आगे मिल सके। लेड ऊपर से एक ऐसा मटेरियल है जो, अ, ऑलमोस्ट 9 टाइम्स रिसाइकल हो सकता है, तो रिसाइकलिंग कैपेबिलिटी इस मेटल की बहुत ज़्यादा है। So again that's, that's also a very big advantage for a company like Gravita. तो company 2010 से लिस्टेड है, लेकिन अभी इसकी बात क्यों हो रही है, अभी क्यों चर्चा होने लगी है, अ, क्या चीज़ें चेंज हुई थी? अगर आप उनके, अ, 2010 से लेके 2020 वो 10 साल में अगर आप उनकी, अ, उनके फाइनेंशियल नंबर्स देखोगे तो आप देखोगे कि मार्जिन्स बहुत वोलेटाइल है, company ने कभी भी कंसिस्टेंट प्रॉफिटेबिलिटी की ही नहीं। तो इसका क्या रीज़न था? इसका रीज़न मेनली ये था कि जब आप ऐसी चीज़ों में डील करते हो लाइक लेड, एल्यूमिनियम, तो आप खुद को उस कमोडिटी के प्राइस से एक्सपोज कर देते हो। यानी अगर आप स्क्रैप परचेस कर रहे हो उसको प्रोसेस करने के लिए, जब आपने स्क्रैप परचेस की तब लेड की प्राइस से 200 रुपीज़ पर किलो, जस्ट, जस्ट एन एग्जाम्पल, वो रही, एंड जब तक आपने उसको प्रोसेस किया एंड बेचा तब तक लेड की प्राइस 170 रुपीज़ हो गई, तो इसमें company का बहुत बड़ा लॉस हो जाता है। तो ये एक मेजर प्रॉब्लम था जिसको company ने 2018 में सबसे पहले एड्रेस करना, अ, शुरू किया। तो उन्होंने तब बैक टू बैक हेजिंग कर लिया। तो हेजिंग मतलब यहाँ पर एग्जैक्टली company क्या करती थी कि जो मेटल इक्विवेलेंट है, जो भी स्क्रैप company ने उस दिन खरीदा उसका सेलिंग वो कमोडिटी मार्केट में उसी दिन कर देते थे ताकि हेजिंग पूरा बना रहे एंड अगर प्राइजेस गिरते हैं तो कंपनी एटलीस्ट उनकी हेजिंग पोजीशन से प्रॉफिट कर सके। तो जो pricing against consumer customer contracts उन्होंने करना शुरू किया, जो एक नेचुरल हेजिंग ऑफ सॉर्ट्स है। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स वो लंदन मेटल एक्सचेंज पर ट्रेड करना उन्होंने शुरू कर दिया एंड 2021 के बाद से उन्होंने अपनी जो कोर इन्वेंट्री है उसको भी हेज करना शुरू कर दिया। तो जब से ये हेजिंग कंपनी ने स्टार्ट किया है, आप देख सकते हो कि किस तरह से इनके मार्जिन्स बेटर होने लगे। अब इनके मार्जिन्स काफ़ी स्टेबल रहे हैं and they are in a growing phase right now. तो ऑब्वियसली हेजिंग करने से ये एक बहुत बड़ा फ़र्क इनके मार्जिन्स पर पड़ने लगा। अब आते हैं कंपनी के नंबर्स पर, क्या नंबर्स रहे हैं कंपनी के। बहुत अच्छी ग्रोथ दिखी है in the last five years. F Y twenty में अगर आप देखोगे तो थर्टीन हंड्रेड फोर्टी एट करोड़ का टर्नओवर था, जो अभी ऑलमोस्ट थ्री थाउजेंड करोड़ के ऊपर जा चुका है already. PAT and PAT margin दोनों ही चीज़ें काफ़ी अच्छे से बढ़ रही है। पैट इनका ऑलमोस्ट एट परसेंट का रहा for F Y twenty four and काफ़ी अच्छा मिक्स है of Indian business also and overseas business also. इसके अलावा कैपिटल एम्प्लॉयड भी कंपनी का बढ़ते जा रहा है, जैसे जैसे वो नए प्लांट्स सेटअप कर रहे हैं तो कैपिटल एम्प्लॉयड जो कंपनी अब अपने बिजनेस में लगा रही है पैसा, वो भी बढ़ता जा रहा है। अगर फ्यूचर एक्सपांशंस एंड केपेक्स की बात करें तो एफ वाई ट्वेंटी फोर में अराउंड थ्री लाख मीट्रिक टन्स का इनका टोटल कैपेसिटी था। uh, इस कैपेसिटी को वो लगभग फाइव लाख एम टी तक ले, ले जाना चाहते हैं by the year F Y twenty seven. ये इनके टारगेट्स है। एंड हर साल का केपेक्स उन्होंने बताया कि वो हर साल क्या क्या केपेक्स करना चाहते हैं, कौन सा केपेक्स नए वर्टिकल के लिए होगा, कौन सा केपेक्स एग्जिस्टिंग वर्टिकल के लिए होगा, तो ये सारी चीज़ें उन्होंने बताई है। अब गवर्नेंस पर्सपेक्टिव से एक इशू यहाँ पर इस कंपनी में ये है कि एफ वाई ट्वेंटी फोर की कंपनी की जो ऑडिट रिपोर्ट थी वो क्वालिफाइड रिपोर्ट थी। क्वालिफाइड रिपोर्ट मतलब ऑडिटर्स यहाँ पर कह रहे हैं कि ओवरऑल वो सेटिस्फाइड है बुक्स ऑफ अकाउंट से, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो वो क्वालिफाई कर रहे हैं जिनके बारे में वो कोई ओपिनियन दे नहीं रहे या फिर it is it is kind of a qualification कि ऑडिटर्स ने अपने हिसाब से अपने अपने ओपिनियन में दिया है। तो जो क्वालिफिकेशन है वो मेनली एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस से रिलेटेड है एंड uh, जो अमाउंट है pertaining to this is around twenty crore. In comparison अगर हम देखें कंपनी का पैट जो था एफ वाई ट्वेंटी फोर में वो टू फोर्टी करोड़ था, तो इस उस हिसाब से थोड़ी बहुत सिग्निफिकेंट अमाउंट है ऐसा हम कह सकते हैं। कंपनी ने अपनी जो अपना साइड जो बताया है, जो उन्होंने एफ वाई ट्वेंटी फोर के रिजल्ट्स में बताया था, वो यही था कि it's a difference of opinion regarding the accounting treatment of this expenses. Auditors के हिसाब से ये एक्सपेंस उनको अपनी बुक्स में लेना चाहिए जिससे उनका पैट और ट्वेंटी करोड़ से कम हो जाता, लेकिन मैनेजमेंट का ये कहना है कि वो अपनी ट्रीटमेंट पर सही है। तो it was a difference of opinion regarding regarding this, but ये एक ऐसी चीज़ थी जो अमाउंट तो मटेरियल है, but it does not seem कि it is going towards some kind of a fraud और something. It is a difference of opinion regarding an accounting treatment. आगे अगर हम बिजनेस की बात करें कि बाकी प्लेयर्स कौन है, क्या कंपनी के पीयर्स है, तो एक सीपीबीसी यानी सेंट्रल पोल्यूशन बोर्ड जो है उसका एक रिपोर्ट आता है, बिकॉज ग्रेविटा जैसी जो कंपनी है एक रेगुलेटेड सेक्टर में है, क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट का इंटरवेंशन रहता है, गवर्नमेंट के पॉलिसीज से चीज़ें अफेक्ट होती है। तो इनका एक रिपोर्ट है जिसमें सारे जो प्लेयर्स है जो मेटल्स का रिसाइकलिंग करते हैं उसका एक रिपोर्ट पब्लिश होता है C P B C, C P C B के वेबसाइट पर। तो वहाँ पर एक नाम दिखा जिसकी कैपेसिटी काफ़ी बड़ी थी। This was around hundred and fourteen, one lakh fourteen thousand M T की कैपेसिटी वाली एक कंपनी दिखी जिसका नाम था chloride metals limited. And then आगे देखने पर पता चला कि this is a subsidiary of Exide Industries. तो कुछ ऐसे कॉम्पिटिटर्स रहेंगे यहाँ पर, uh, कुछ बैटरी मैन्युफैक्चरर्स के ही uh, के ही सब्सिडरीज हो सकते हैं, कुछ उनके ही इंटरनल, इंटरनली वो अपनी बैटरी रिसाइकलिंग कर सकते हैं, तो ऐसे कुछ नाम हो सकते हैं। बट ओवरऑल देखें तो अभी भी ऑर्गेनाइज प्लेयर्स यहाँ पर कम है। uh, इनकी सारी, सारे ऑर्गेनाइज प्लेयर्स की लिस्ट इनकी वेबसाइट पर अवेलेबल रहती है, तो वहाँ से कुछ बड़े नाम जो थे वो हमने देखने की कोशिश की। तो कुछ कुछ कंपनीज है, आगे हाल ही में ये भी पढ़ने को पढ़ने मिला था कि अमारा राजा जैसी, जैसी जो कंपनी है वो भी आगे सोच सकती है कि अपना खुद का ही प्लांट वो लगाए जहाँ से बैटरी रिसाइकलिंग हो सके, लेड, लेड एसिड बैटरीज या फिर लिथियम आयन बैटरीज जो है वो आगे चलकर रिसाइकल हो सके। कंपनी के मैनेजमेंट के बारे में तो हमने जब टाइमलाइंस देखी तब थोड़ी सी बात कर ली थी। रजत अग्रवाल जो है वो फाउंडर है एंड uh, उन्होंने uh, उनके एजुकेशन की बात करें तो बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग डिग्री है उनकी जयपुर से ही, एंड 32 इयर्स का रिच एक्सपीरियंस है उनका इस इंडस्ट्री में। So overall management point of view से चीज़ें ठीक ठाक ही है, यहाँ पर कोई मेजर रेड फ्लैग नज़र नहीं आ रहा। अब बात करते हैं पॉजिटिव्स एंड अपॉर्चुनिटीज़ की। तो ये ओवरऑल बिजनेस था, ये Financials थे, ये uh, उनके आगे के सारे प्लान्स थे। तो अगर हम इसको समराइज करने जाए कि क्या अच्छी चीज़ें हैं, क्या बुरी चीज़ें हैं, तो सबसे पहली अच्छी चीज़ तो ये है कि कंपनी जो प्रोडक्ट्स रिसाइकल करती है कंपनी, उसमें डिमांड काफ़ी अच्छी है एंड कोई थ्रेट्स नहीं है उनके लिए। प्रोडक्ट्स मतलब लेड या फिर एल्यूमिनियम, प्लास्टिक, तो जो भी चीज़ें रिसाइकल हो रही है, ऐसा नहीं है कि इनके लिए मार्केट नहीं है, मार्केट हमेशा इनके लिए एग्जिस्ट करेगा and so that is not a problem. The industry point of view जो है वो कंपनी के लिए प्रॉब्लम नहीं है। कंपनी का जो प्रोक्योरमेंट नेटवर्क है एंड डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है वो काफ़ी डीप है, इनके टच पॉइंट्स काफ़ी ग्लोबली कनेक्टेड है। uh, एक और चीज़ जो है वो ये है कि इनके बिजनेस में थोड़े बैरियर्स टू एंट्री है। वो कैसे? बिकॉज इंपोर्ट लाइसेंस मिलना इजी नहीं है to procure these metals in India. तो होता ऐसा है कि अफ्रीका जैसे जो कंट्रीज है जहाँ पर बहुत सारा स्क्रैप कलेक्ट होगा, उसको इंडिया में लाना is import free, because Africa के ये जो सारे नेशंस है they are categorized as under developed nations and according to the rules right now यहाँ से मेटल इंपोर्ट करना इज कंप्लीटली ड्यूटी फ्री। तो depending on the cost dynamics company ऐसा करती है कि कई बार वो जो स्क्रैप है अफ्रीका में कलेक्ट करती है, वहाँ से वो यहाँ पर लाते हैं इंडिया में एंड यहाँ पर वो स्मेल्ट करके यहाँ पर ही बेचते हैं। उससे अगर मार्जिन्स बेटर मिलते होंगे तो वो ये चीज़ जो है ऐसा रूट भी अपनाते हैं। बेसिकली लॉजिस्टिक्स पर डिपेंडेंट इनका बिजनेस बहुत है, बिकॉज स्क्रैप को बहुत जगह से मूव होना होता है। फाइनल डेस्टिनेशन पर स्मेल्ट होने के बाद भी उनको जब फाइनल प्रोडक्ट बनता है तो वो भी अगेन लॉजिस्टिक्स नेटवर्क पर डिपेंडेंट है। तो लॉजिस्टिक्स डिपेंडेंसी जो है वो इस, इसमें ज़्यादा है and like I said barriers to entry यहाँ पर थोड़े बहुत नज़र आते हैं। रिसाइकलिंग की जो थीम है उसको काफ़ी मल्टीपल टेलविंड्स मिलना शुरू हो गए हैं। एक बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स यानी बी डब्ल्यू एम आर के रूल्स नोटिफाई कर दिए गए थे बाय द गवर्नमेंट इन 2022। तो ये एक मेजर फैक्टर है जो कंपनी के लिए टेलविंड हो सकता है। तो ये रूल्स क्या कहते हैं? ये रूल्स कहते हैं कि जो बैटरी प्रोड्यूसर्स है उनको आने वाले कुछ सालों में certain percentage of their procurement जो है वो रिसाइकल्ड मेटल की ही करनी होगी। इसका रीजन यही है कि अगर ये सारे कंपनीज पर ये रूल लगाया जाए कि आपको इतना परसेंटेज जो है वो रिसाइकल ही करना पड़ेगा, तो उसकी माइनिंग में थोड़े बहुत ईज ईज आने लगेगी एंड माइनिंग ऑब्वियसली एनवायरनमेंट के लिए अच्छी अच्छी चीज़ नहीं होती। तो माइनिंग में शायद उस मेटल की फ्रेश माइनिंग में जो है वो थोड़ी बहुत जो है उसका जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा एंड ये सारी कंपनीज रिसाइकल्ड मेटल को प्रोक्योर करना शुरू कर देंगी। तो इससे लेड स्क्रैप की जो अवेलेबिलिटी है फॉर ऑर्गेनाइज प्लेयर्स वो एक्सपेक्टेड है कि बढ़ जाएगी एंड अनऑर्गेनाइज प्लेयर्स जो है वो श्रिंक होने लगेंगे in the next three to five years. इस पर मैं एक और आगे इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह के रेट्स यहाँ पर नोटिफाई कर दिए गए हैं। एक और चीज़ जो है यहाँ पर पॉजिटिव्स एंड अपॉर्चुनिटीज अगेन, इसकी रिसाइकलिंग रेट जो है इंडिया में that is less than twenty percent, वो सिग्निफिकेंटली लोअर है देन दी वेस्टर्न कंट्रीज जहाँ पर सिक्सटी टू एटी परसेंट का रिसाइकलिंग रेट हमें देखने को मिलता है। सो, जो एडवांटेजेस कंपनी को हो सकते हैं because of B W M R battery waste management rules, तो वो इस प्रकार है कि ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी ऑलमोस्ट ट्वेंटी थर्टी तक गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया है कि अगर कोई इलेक्ट्रिक व्हीकल मेकर है या फिर ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में है, इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल एक्सपोजर है, तो उनको this percentage of their battery, जो बैटरी का वेट है वो रिसाइकल्ड मटेरियल से ही प्रोक्योर करना होगा। तो वो फाइव परसेंट से शुरू हो रहा है एंड ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट तक जा रहा है बाय द ईयर ट्वेंटी थर्टी वन. तो Because Gravita जैसी कंपनी रिसाइकल्ड मेटल को ही बेचती है तो उनके लिए ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज हो सकता है। यहीं पर हम नेगेटिव्स एंड रिस्क्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि यहाँ पर गवर्नमेंट पर, गवर्नमेंट पॉलिसी पर टू मच डिपेंडेंस है। करंटली ये कंपनी के फेवर में है बिकॉज गवर्नमेंट खुद चाहती है कि रिसाइकल्ड मेटल्स का, का जो यूज़ है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ते जाए। बहुत सारे कंपनी के इक्विटी में इन्वेस्टेड फॉरेन इंस्टीट्यूशनल Investors भी इस कंपनी के ESG थीम की वजह से ही इस कंपनी में इन्वेस्टेड है, ऐसा नजर आ रहा है। बिकॉज करंटली कंपनी के पास हार्डली कोई Domestic इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट है, बट फॉरेन Investors काफ़ी इन्वेस्टेड है इस कंपनी में। तो maybe because of the ESG theme, recycling एक ESG थीम मानी जाती है, तो उस वजह से थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट यहाँ पर कंपनी को मिली है। एक और रिस्क यहाँ पर हो सकता है कि कुछ डीले अगर हो जाए कंपनी को अपने फैसिलिटीज़ को एक्सपांड करने में, रैंप अप करने में, तो वो कंपनी के लिए डेट्रीमेंटल हो सकता है। बिकॉज ये इंडस्ट्री इजी नहीं है स्केल करने के लिए, ये पॉसिबिलिटी हम इग्नोर नहीं कर सकते। कुछ supply chain issues and logistical disruptions अगर आ गए तो वो कंपनी के लिए प्रॉब्लम हो सकता है। लाइक I said, logistics पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है कंपनी का बिजनेस, तो लॉजिस्टिक्स ग्लोबली अच्छे हेल्थ में हो, ये कंपनी के बिजनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Another risk is about valuations. Valuations are almost 70 times of the earnings. तो हो सकता है कि बहुत सारी पॉजिटिव चीज़ें ऑलरेडी फैक्टर्ड हो, बिकॉज ट्रेडिशनली ये जो सेक्टर है it had it it has seen valuation of around 15 times of P और 20 टाइम्स ऑफ अर्निंग्स के आसपास हमेशा से इसका वैल्यूएशन रहा है। रिसेंटली बहुत बड़ी री रेटिंग यहाँ पर हो गई है, maybe because of the company's vision to go till 2028। But एक क्लियर चीज़ है कि Valuations अब काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच हो गए हैं इस कंपनी में compare to the historical averages. अगर हम थ्री ईयर या फिर फाइव ईयर मीडियन पी देखें कंपनी का तो अराउंड ट्वेंटी है and currently valuations around seventy times of the earnings हो चुके हैं। Domestic इंस्टीट्यूशनल Investors करंटली नहीं है कंपनी में। एफ आई एस जो है वो मेनली शायद ई एस जी थीम की वजह से ही इन्वेस्टेड है। एंड लाइक I said, एक और रिस्क जिसकी हमने बात ऑलरेडी की है वो है कि बैटरी मैन्युफैक्चरर्स हो सकता है आगे चलकर खुद बैटरी रिसाइकल करना शुरू कर दे। That depends on the cost, उनको एडवांटेज है या नहीं है तो उस पर वो डिपेंड करेगा। बिकॉज ग्रेविटा जैसी कंपनी काफ़ी अच्छा आर ओ सी कमा पा रही है करंटली, उनका return on capital employed is around 25%। तो हो सकता है कुछ बैटरी मेकर्स ये सोचे कि अगर ग्रेविटा जैसी कंपनी अच्छे से एग्जीक्यूट करके इतना अच्छा रिटर्न ऑन देयर कैपिटल कमा सकती है तो हम खुद अपना प्लांट लगा देंगे instead of giving this work to a company like Gravita. एक और चीज़ है जो uh, कि प्रमोटर्स ने रिसेंटली कुछ स्टेक बेची है, उसके बाद भी स्टॉक 50% रैली कर गया है। तो ऐसी चीज़ें हमें बुल मार्केट में अक्सर दिखाई देती है, बट uh, हो सकता है कि one of the reasons why promoter ने यहाँ पर थोड़ा सा डाइल्यूशन किया है कि ताकि थोड़ा सा फ्लोट बढ़ के इंस्टीट्यूशनल इक्विटी, इंस्टीट्यूशनल होल्डर्स जो है वो company में हिस्सेदारी ले सके, बिकॉज जब आपका फ्लोट कम होता है मार्केट में तो इंस्टीट्यूशनल Investors को स्टेक बाय करने में काफ़ी दिक्कत आती है, क्योंकि उनको बड़ी क्वांटिटी और कौन बेच सकता है अगर कोई, अगर इनफ फ्लोट मार्केट में ना रहा तो। तो हो सकता है कि उस वजह से बेचा हो, बट प्रोमोटर्स का बेचना is never a good sign for a company. तो ये एक चीज़ है जिसको मेंशन करना ज़रूरी है। And again valuations of the company 70 times of the earnings हो चुके हैं, तो ये ऐसे Valuations हैं जो हो सकता है कि कुछ अपफ्रंटिंग ऑफ द रिटर्न्स हो, हो ऑलरेडी हो गया हो, बिकॉज ट्रेडिशनली ये सेक्टर कभी इतने ज़्यादा Valuations पर ट्रेड करता हुआ दिखा नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हमें ध्यान रखनी होती है जब हम एक इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से किसी भी कंपनी को एनालाइज करना, करने जाएं। तो हमने टोटल इस वीडियो में सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश की, कंपनी क्या करती है, आगे के क्या प्लान्स है, गवर्नेंस कैसा है कंपनी का, Valuations पर हमने खास ध्यान रखा है। तो ये सारी ओवरऑल चीज़ें हैं जो आपको एक ओवरऑल पिक्चर देखने में हेल्प करे अबाउट द कंपनी. ओवरऑल मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छा है एंड उन्होंने जो ग्रोथ लाई है अपने बिजनेस में since the last few years वो काबिल तारीफ है। एंड आगे के जो प्लान्स हैं उनके वो भी काफ़ी अग्रेसिव है। ये एक ऐसी थीम है जिसके काफ़ी अच्छे टेलविंड्स आगे हमें देखने, देखने मिल सकते हैं, लेकिन Valuations डेफिनेटली स्ट्रेच्ड है। सो ऑब्वियसली ऐसी कंपनी आपके रडार पर होनी चाहिए, uh, आपके वॉच लिस्ट पर होनी चाहिए, क्योंकि there are very less companies जो इस टाइप की ग्रोथ एक अच्छे, they are ticking a lot of boxes basically. बहुत सारी चीज़ों पर ये एक टिक मार्क दे रही है to the investors, but valuations को हमें ध्यान में रखना बहुत इंपॉर्टेंट है as investors. And valuations currently historically जो भी रहे हैं उससे थोड़े से, थोड़े से स्ट्रेच्ड अपीयर कर रहे हैं। इसी के साथ हम इस वीडियो को कंक्लूड करते हैं। मैं आशा करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड शेयर करें इस वीडियो को विद मैक्सिमम पीपल। ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.